hello friends आजए मैं discuss करेंगे questions को कैसे solve करें में इस exam mission में तो एक question ले लेते हैं explore the status of finance commission in India explore का मतलब होता है उसका historical insights में जाना उसके basis पर जाना और constitutional उसकी जो status है उसको focus करना explore discuss, चरजा करिये explore करिये तो हिंदी और English दोनों मं आप देख ले न मेनिंग, question का meaning आपको संजबाना चाहिए, अगर आपको meaning संजबाना चाहिए, अगर आपको meaning संजबाना नहीं आया, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, answer में, इसमें वो नहीं लिखना है, जो current status चल ला है, कि Ayn K. Singh की report आई, finance commission में इतना इतना दिया, vertical devolution, horizontal devolution, इसमें इतना percentage है, वो नहीं देना है भी, आपको explore करना है, historical insights में जाना है, ठीक है, तो इसमें फिर आप start कहां से करोगे, इसमें आप start करोगे, article 280 से, article 280 क्या कहता है, finance commission होगा, advisory nature का होगा, multi-member body होगी, एक chairman होगा, बागी है experts होंगे, ठीक ह तो यह basic है, इसको word limit के साब से लिखना है, अगर word limit जादा है, यानि long type question में आया, तो फिर score elaborate करना होगा, short में आया है, तो short में लिखना होगा, तो question की answering जो है, वो depend करती ही, कितने number का है, कितनी word limit का है, ठीक है, अब long question है, उसमें आप example टाल सकते हो, horizontal devolution कैसे होता है, vertical devolution कै कितना आएगा, और horizontal का मतलब states में कितना distribute होगा, तो इस तरीके से हम elaborate कर सकते है, diagram से, map से समझा सकते है, उसको हम discuss करते रहेंगे, तो question की nature समझना बहुत जरूरी है, उसकी प्रिकरती समझना बहुत जरूरी है, otherwise आप question को solve नहीं कर सकते हैं, इसमें page नहीं भरने में, आपक examination नहीं है, यह competition का examination है, यहाँ पर आपको top list में आना है, ठीक है, उनिवस्टी में तो आप पूरी रहमाड़ी लिखते हो, और उसमें फिर आपको mark मिल जाते हैं, चो कि वहाँ तो किवल time pass का होता है, हिसाब किताब, यहाँ पर ऐसा नहीं है, to the point लिखना है आपको, जो समझी है, जैसे आप question की प्रिकरती को समझेंगे, तभी आप उसका answer लिख माएंगे, current working क्या है उसकी, तब आप फिर variable दोगे, आप कोई पूछाए, finance commission की working पर आप फोड़ा comment करिये, या उसकी जो है वो working क्या है, या फिर उसकी जो है वो, कैसी जो है वो system चल रहा है, उस तब आप बताओगे न, कि vertical or horizontal कैसे होता है, और कौन-कौन से variable होते है, population होती है, area of the state होता है, forest cover होता है, fiscal discipline होता है, ठीक तो ये 4-5 parameters होते है, उनकी percentage होती है, आप इसका example दोगे, N.K. Singh की report है, उसमें कौन-कौन से variable है कितनी percentage है, तो ऐसे आप question को solve करेंगे, अपनी मर्जी सब कहीं से भी शुरू हो जाओगे, तो number नहीं मिलंगे, आपको जो आता है, वो आपको नहीं लेखना है, जो question में पूछा गया, वो आपको लेखना है, तो इस तरीके से आप solve करेंगे, तब आप pass होगे, आगे हम और discuss करते रहेंगे.